सो हेलो दोस्तों, welcome. कैसे हैं आप लोग? आज की इस video में हम देखेंगे कि एपीएसयू university का डिग्री का फॉर्म हम किस तरह से भर सकते हैं।
Check the mic and make sure it sound right, boy.
तो हमने अपने कंप्यूटर में यहाँ पर गूगल को ओपन किया है। हम चलते हैं अपने पोर्टल पर। उसके लिए हम लिखेंगे यहाँ पर A P S U dot M P online. इतना लिखने के बाद आपको सर्च बटन पर क्लिक करना है। सर्च करने के बाद आपके सामने ये पहली वाली वेबसाइट जो है इसको आपको ओपन कर लेना है। इसको ओपन करने के बाद आपके सामने A P S university Rewa का पोर्टल ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हम सर्विसेज में जाएंगे। इस वीडियो में आपको पूरी डिटेल जानकारी मिलेगी डिग्री से रिलेटेड। तो यहाँ पर हम जाएंगे सर्विसेज में। यहाँ कुछ इंस्ट्रक्शंस लिखे हुए हैं, इसको हमको बंद कर देना है। यहाँ से हम इस लिस्ट में ढूंढेंगे counter base application. Counter base application ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है। इसमें हम जाएंगे थर्ड नंबर पे, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है अप्लाई, डिग्री वेरिफिकेशन और ट्रांसक्रिप्ट। इस वाले ऑप्शन को क्लिक करना है। जब हम इस वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह से विंडो हमारे सामने ओपन होगा। यहाँ पर हमें दो ऑप्शन मिलता है, ऑनलाइन इनरोल्ड स्टूडेंट और ऑफलाइन स्टूडेंट। तो देखिए ऑनलाइन इनरोल्ड स्टूडेंट का मतलब ये है कि अगर आपका एडमिशन दो हज़ार पंद्रह या सोलह के बाद हुआ है तो आपकी जो डिटेल्स हैं वो ऑनलाइन यूनिवर्सिटी के सर्वर पर ज़रूर होंगी। और ऑनलाइन इनरोल्ड स्टूडेंट जो होते हैं उनकी मार्कशीट पे जो इनरोलमेंट नंबर होता है वो न्यूमेरिक होता है, वो ग्यारह अंकों का होता है और उसमें सिर्फ नंबर होते हैं और उसमें कोई भी अल्फ़ाबेट नहीं ऐड होता। और ऑफलाइन स्टूडेंट वो वाले होते हैं जो दो हज़ार पंद्रह सोलह और जब से यूनिवर्सिटी शुरू हुई है तब से उन्होंने एडमिशन पहले लिया हुआ है, तो उनका जो इनरोलमेंट नंबर है वो अल्फ़ा न्यूमेरिक होता है, उसमें आपको कुछ अल्फ़ाबेट्स और कुछ अंक भी देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पर इस तरह के ऑप्शन आपको दोनों बनाए गए हैं। हम एक मार्कशीट देखते हैं और मार्कशीट में देखकर समझने का प्रयास करते हैं। तो हमारे पास यहाँ पर एक मार्कशीट है, मैंने नेट से ही सैंपल लिया हुआ है। देखिए इसमें जो इनरोलमेंट नंबर है, नीचे वाला जो इनरोलमेंट नंबर है वो ऊपर तो रोल नंबर है, नीचे जो इनरोलमेंट नंबर है वो पूरा न्यूमेरिक है। देखिए वन फोर वगैरह कुछ लिखा हुआ है, ये ग्यारह या पंद्रह अंक का होता है। लेकिन जो हमारी पुरानी वाली मार्कशीट होती है, मतलब ऑनलाइन वाली नहीं होती है, उसमें इस तरह इनरोलमेंट नंबर आपको देखने को नहीं मिलेगा। इस वाली मार्कशीट में तो आपको इस तरह से इनरोलमेंट नंबर देखने को मिल रहा है क्योंकि ये ऑनलाइन के समय की मार्कशीट है। अब हम एक पुरानी मार्कशीट को ओपन करते हैं और उसमें देखते हैं। ये देखिए इस वाली मार्कशीट में आपको इनरोलमेंट नंबर जो है वो अल्फ़ा न्यूमेरिक दिख रहा है। इसमें बी एक अल्फ़ाबेट है, उसके बाद डॉट लगा हुआ है, <clears throat> फिर वन जीरो लिखा है, फिर टू वन टू फोर लिखा हुआ है।
It sound right, boy.
तो ये जो है ये ओल्ड मार्कशीट है, इसको हम ऑफलाइन के तहत भरेंगे। और आज के इस वीडियो में हम इसी वीडियो को Sorry इसी मार्कशीट को लेकर फॉर्म को भरने वाले हैं।
Check the mic and make sure it sound right, boy.
ओके, तो हम इसको ओपन करके रख लेते हैं ताकि हम इससे डेटा को फिल कर सकें। और हम यहाँ पर ऑफलाइन में क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ पर हम उनका इनरोलमेंट नंबर एंटर करेंगे। फ़िलहाल ऑनलाइन में क्लिक नहीं करेंगे क्योंकि ये ऑनलाइन वाला फॉर्म नहीं है, ये पुरानी मार्कशीट है। तो हम यहाँ पर उस डेटा को फिल करते हैं। पहले हम इनका इनरोलमेंट नंबर लिख लेते हैं। और ऑनलाइन वाले में एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि अगर आप ऑनलाइन भर रहे हैं तो आपका डेटा सर्वर में उप, उपस्थित होगा, तो हो सकता है कि आप जब सर्च करें तो वहाँ पर आपको आपका नाम दिखाई दे, लेकिन वो कोई बहुत बड़ा मैटर नहीं होता है। उसमें अगर आपका नाम नहीं भी दिखाई देता तो आप उसको अपने से भी भर सकते हैं। तो चलिए हम इस फॉर्म को आगे बढ़ाते हैं। इनरोलमेंट नंबर इनका B ten two one two four है, तो हम यहाँ पर B ten B dot ten dot two one two four लिखते हैं।
It sound right, boy.
यहाँ पर इंटर करने में भी एक ट्रिक है। ट्रिक क्या है, ये इनकी फॉर्म की गड़बड़ी है, खैर तो मैं आपको बताऊंगा आगे। और इनका रोल नंबर जो है वो फाइव टू ज़ीरो है, तो हम इसको यहाँ से इंटर करते हैं फाइव टू ज़ीरो। और देखिए इनरोलमेंट में हमें कुछ एरर देखने को मिल रहा है, वो इसलिए देखने को मिल रहा है क्योंकि हमने यहाँ पर डॉट्स का यूज कर दिया है। तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है, आपकी मार्कशीट में भले ही डॉट लिखा हो लेकिन आपको यहाँ पर डायरेक्ट नंबर और अल्फ़ाबेट को लिख देना है बिना डॉट के, नहीं तो आप अपना फॉर्म नहीं भर पाएंगे। तो ठीक है, देखिए हमने उसको सुधार दिया है और अब वो एरर गायब हो गया। यहाँ पर देखिए हमें तीन चार पाँच तरह के ऑप्शन मिलेंगे। तो सबसे पहला वाला जो ऑप्शन है वो डुप्लीकेट डिग्री के लिए होता है। अगर आपकी डिग्री गुम गई है, खो गई है, आप दोबारा निकलवा रहे हैं तो डुप्लीकेट डिग्री। और सेकंड नंबर का जो ऑप्शन है वो वाला ऑप्शन आपके लिए होता है फ्रेश डिग्री। अगर आप कोई नया कोर्स करके गए हैं उसके बाद आप डिग्री ले रहे हैं पहली बार। और देखिए उसके बाद एक ऑप्शन है अस्थायी डिग्री का। ये वाली जो डिग्री है ये छः महीने के लिए मान्य होती है, ये इमरजेंसी में अधिकतर लोग निकलवाते हैं।
It sound right, boy.
उसके बाद देखिए अगला ऑप्शन आपको मिलता है डिग्री वेरिफिकेशन का। अगर आपकी डिग्री में कोई समस्या हो जाती है और जहां आपने अप्लाई किया है आपको वहां कहा जाता है कि आप डिग्री को वेरीफाई करा के लेके आइए, तो यहाँ पर आप डिग्री वेरिफिकेशन का फॉर्म भरेंगे। उसके बाद लास्ट ऑप्शन आपको मिलता है ट्रांसक्रिप्ट का। इसकी ज़रूरत आपको जब आप देश से बाहर जाते हैं तब पड़ती है। बेसिकली इसमें आपके सारे सेमेस्टर्स का नंबर जो है वो वेरीफाई करके आपको एक ट्रांसक्रिप्ट बना के दी जाती है। तो फिलहाल हम यहाँ पर फ्रेश डिग्री वाला ऑप्शन लेके चलेंगे और इस डिक्लेरेशन वाले फॉर्म को चेक कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पर देखिए फ़ीस से रिलेटेड कुछ जानकारी लिखी हुई है, इसको मैं आगे बताऊँगा। यहाँ हम कैप्चा को फिल कर लेते हैं। तो captcha को फिल करने के बाद हम सर्च बटन पे क्लिक करेंगे।
It sound right, boy.
तो आपकी सहायता के लिए मैंने फॉर्म को प्रीफिल्ड करके रखा हुआ है। आप लोग ये मत सोचिएगा कि जो नाम marksheet में लिखा हुआ था वो इसमें क्यों नहीं लिखा है, मैंने फेक डिटेल दी हुई है।
Check the mic and make sure it sound right, boy.
तो देखिए यहाँ पर ये जो फीस वाली बात मैंने कही थी उसका फिर से एक पॉपअप आ रहा है, इसको आप पढ़ सकते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है कि अगर आपका रिजल्ट छः महीने आपका रिजल्ट आए हुए छः महीने नहीं हुए हैं तो आपकी जो डिग्री की जो फीस है वो ज़्यादा लगेगी, है ना। यहाँ पर लिखा है बारह सौ और छः सौ रुपये। इसको मैं अभी आगे बताऊँगा, इसको फ़िलहाल आप पढ़ सकते हैं। और मैं इसको यहाँ से ओके कर देता हूँ। देखिए मैंने फॉर्म को प्रीफिल्ड किया हुआ है, इसलिए आप लोग ये मत सोचिएगा कि जो जानकारी मार्कशीट में थी वो यहाँ क्यों नहीं है। ये मैंने एक डेमो के रूप में आपको दिखाने के लिए नाम भर दिया है। <clears throat> तो ये सिंपल सा फॉर्म है, यहाँ आपका नाम रहेगा, यहाँ आपके पिताजी का नाम रहेगा नीचे यहाँ पर, और उसके बाद यहाँ पर आपके माताजी का नाम रहेगा। यही सारी चीज़ें यहाँ पर हिंदी में रहेंगी ऊपर की तरफ, और यहाँ आपका डेट ऑफ बर्थ रहेगा, यहाँ पर आपका जेंडर रहेगा मेल फीमेल, यहाँ पर आपकी category रहेगी।
It sound right, boy.
और इसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन है एन आर आई का, अगर आप इंडिया के नागरिक हैं और बाहर रहते हैं तो इसको यस कर दीजिए, लेकिन ऑब्वियसली ऐसा बहुत कम लोगों के साथ होता है तो इसको हम नो करके ही रखते हैं। एन आर आई का मतलब आप लोग सभी को पता होगा। अब उसके बाद हम आ जाते हैं यहाँ पर एड्रेस वाली फील्ड में। एड्रेस वाली फील्ड में एक चीज़ का बिल्कुल ध्यान रखना है कि अगर आप अपनी मार्कशीट को नॉर्मल मंगवा रहे हैं तो आप अपना एक बिल्कुल सही एड्रेस दीजिएगा, क्योंकि जब आप अपनी मार्कशीट को नॉर्मल मंगवाते हैं तो वो मार्कशीट आपके पास बाई पोस्ट आती है, डाक के द्वारा आएगी, तो इसलिए आपका जो एड्रेस है वो सही होना चाहिए। और एड्रेस में अपना मोबाइल नंबर ज़रूर ऐड करिएगा। अब आप लोग ये कहेंगे कि मोबाइल नंबर का ऑप्शन तो नीचे भी है, लेकिन वो जो नीचे ऑप्शन है उस वाले ऑप्शन से आपका मोबाइल नंबर एड्रेस में एंटर नहीं होता, तो आपको एड्रेस में अपना मोबाइल नंबर ज़रूर लिख देना है, ताकि आप बाई पोस्ट डिग्री मंगवाएं तो जो भी डाकिया आपकी डिग्री लेकर आए वो आपसे कांटेक्ट कर सके। उसके बाद यहाँ पर ईमेल आईडी भी ज़रूर फिल कर दीजिएगा अगर करना चाहते हैं तो, क्योंकि जब आप फॉर्म को फिल कर देंगे तो एप्लीकेशन नंबर जो है आपके मोबाइल के साथ साथ आपकी ईमेल ID पे भी जाएगा, ताकि आप उसको बाद में इस्तेमाल करके प्रिंट ले सकें।
It sound right, boy.
देखिए ये आ गया हमारा मेन पार्ट, जो कि फ़ीस वाला पार्ट था, जिसके बारे में मैंने अभी दो बार बताया आपको। तो यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर आपको दिख रहा है रिज़ल्ट। तो रिज़ल्ट में आपको क्या करना है कि अगर आपका जो रिज़ल्ट है वो नॉर्मल है, मतलब रिज़ल्ट आए हुए छः महीने से ज़्यादा हो गए हैं, जैसे कि अगर आपका रिज़ल्ट जनवरी में आया है और आप डिग्री के लिए जून के बाद अप्लाई कर रहे हैं तो आप यहाँ पर नॉर्मल सेलेक्ट करेंगे, जो पहला वाला ऑप्शन है। लेकिन अगर आप जून के पहले अप्लाई कर रहे हैं, मतलब रिज़ल्ट आए हुए आपको छः महीने अभी नहीं हुए हैं, तो आपको यहाँ पर विद इन सिक्स मंथ वाला ऑप्शन चूज करना पड़ेगा।
It sound right, boy.
और रिज़ल्ट आने की डेट देखने के लिए मार्कशीट में नीचे की तरफ जो सील लगी होती है डेट वाली, आप उसको देख सकते हैं।
Check the mic and make sure it sound right, boy.
देखिए यहाँ पर मैं आपको फ़ीस दिखा दूँ, विद इन सिक्स मंथ में आप नॉर्मल डिग्री अगर लेते हैं तो आपकी फ़ीस छः सौ रुपये रहेगी, और विद इन सिक्स मंथ में अगर आप अर्जेंट डिग्री लेंगे तो आपकी फ़ीस बारह सौ हो जाएगी। देखिए अगर आपका रिजल्ट नॉर्मल है, आप नॉर्मल डिग्री लेते हैं तो आपकी जो फ़ीस है वो तीन सौ रुपये रहेगी, और तीस रुपये जो पोर्टल का चार्ज है वो आगे की तरफ जुड़ा हुआ है, वो तो सभी के साथ ऐड रहता है। तो फ़ीस के लिए इस तरह की बात थी। और यहाँ पर आप अगर विद इन सिक्स मंथ करते हैं तो आपका जो फ़ीस है वो बढ़ जाएगी, लेकिन इस तरह का फॉर्म कम ही लोग भरते हैं, ऑब्वियसली लोग छः महीने के बाद ही अपनी डिग्री लेते हैं। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे कि हम नॉर्मल ही लेके चलेंगे दोनों चीज़ें। और जो नीचे वाला जो है वो डिग्री टाइप है, जिसकी जो मैंने ऊपर अभी आपसे बताया ना, अगर आप नॉर्मल करेंगे डिग्री टाइप तो आपको बाई पोस्ट भेजी जाएगी नॉर्मल में, और अगर आप अर्जेंट में भरते हैं उसी चीज़ को आप अर्जेंट में अगर भरते हैं, इस वाले अर्जेंट में, तो अर्जेंट में भरेंगे तो आपको उसी दिन डिग्री दे दी जाएगी अगर आप अपना फॉर्म एक बजे के पहले जमा करेंगे। लेकिन इसकी शर्त यह है कि आपकी जो फीस है वो डबल रहेगी। ओके, देखिए यहाँ पर छः सौ रुपये हो गई है फीस। तो ये चीज़ आपके साथ समझ में आ गई होगी। अगर कोई डाउट है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मैं उसका जवाब आपको ज़रूर दूंगा। तो हम यहाँ पर फॉर्म को आगे बढ़ाते हैं और फॉर्म आगे बढ़ाने के लिए हम यहाँ पर दोनों चीज़ों को नॉर्मल में ही ले करके चलेंगे। तो जल्दी से हम यहाँ पर चलिए नॉर्मल सेलेक्ट कर लेते हैं दोनों चीज़ों को। तो तो हमने यहाँ पर दोनों को नॉर्मल सेलेक्ट कर दिया है। नॉर्मल सेलेक्ट करने के बाद हम फॉर्म की अगली स्टेज पे चलते हैं। यहाँ पर हमको आपको अपना टाइप सेलेक्ट करना है कि आप रेगुलर हैं, प्राइवेट हैं या फिर डिस्टेंस में भर पढ़ाई करते हैं आप। और सबसे नीचे वाला ऑप्शन जो है वो पीएचडी के लिए होता है, जब आप पीएचडी के लिए डिग्री अप्लाई करेंगे तब। तो ये तो नॉर्मल सी बात है, आप कोई भी भर सकते हैं। डिस्टेंस का मतलब आपको सभी को पता होगा कि घर में रहकर किसी दूसरे कॉलेज में बाहर पढ़ना। उसके बाद आपको यहाँ पर अपने कॉलेज को सेलेक्ट करना है। यहाँ पर जितने भी कॉलेज एपीएसयू यूनिवर्सिटी से अफिलिएटेड हैं उन सभी कॉलेज की यहाँ पर आपको लिस्ट दिख जाएगी। और सबसे नीचे अगर आप जाएंगे तो आपको यहाँ पर एपीएसयू यूनिवर्सिटी में जो क्लासेस लगती हैं उसकी भी लिस्ट मिल जाएगी। उन सभी क्लासेस की लिस्ट डिपार्टमेंट नाम से रहेगी। जो भी डिपार्टमेंट आपका हो, अगर आप यूनिवर्सिटी में पढ़ते हैं तो आप यहाँ से उसको सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपको इसमें डिपार्टमेंट नहीं मिलता है तो आपको सबसे नीचे वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना पड़ेगा जिसमें लिखा है यूनिवर्सिटी टीचिंग डिपार्टमेंट। तो यहाँ से फ़िलहाल आप अपने कॉलेज को सेलेक्ट कर लीजिए। और अगर आपका कॉलेज इस लिस्ट में नहीं है तो उसका भी एक ऑप्शन है, आपको यहाँ पर अदर में जाना है और अदर में जाने के बाद आपको यहाँ पर नीचे एक टेक्स्ट बॉक्स दिखाई देगा। इस टेक्स्ट बॉक्स में आपको अपने कॉलेज का नाम टाइप कर देना है मैनुअली। उसके लिए देखिए आपकी मार्कशीट में आपके कॉलेज का नाम लिखा है, जैसे इसमें लिखा है centre Saudamini institute of nursing, तो हम इसी को यहाँ पर लिख देते हैं सौदामिनी कॉलेज ऑफ नर्सिंग, जो भी लिखा हुआ है आपको लिख देना है। उसके बाद आपको यहाँ से अपना कोर्स सेलेक्ट करना है कि आपने किया क्या है, B A B S C B com जानते हैं ना, तो इन सारी चीज़ों को आपको यहाँ से सेलेक्ट करके और उसको फिल कर देना है। आपको थोड़ा सा ढूंढना पड़ेगा ज़रूर, लेकिन ढूंढ लीजिएगा और ढूंढने के बाद उसको सेलेक्ट करके यहाँ से इंटर कर दीजिएगा, क्योंकि इसमें फ़िलहाल सभी आपको कोर्स मिल जाएंगे। अगर कोर्स नहीं मिलते तो आप यूनिवर्सिटी में संपर्क कर लीजिएगा, क्योंकि इसमें अदर का ऑप्शन नहीं होता है भरने के लिए। और यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा कि आप मेडिकल क्षेत्र के छात्र हैं, तो अगर आप मेडिकल क्षेत्र के छात्र हैं फिर भी यहाँ पर आप नो ही करिएगा, क्योंकि अगर आप जैसे देखिए ये जो मार्कशीट है ये वाली, ये मेडिकल से रिलेटेड है, बी एस सी नर्सिंग की है, लेकिन फिर भी यहाँ पर मैं नो ही करूँगा, क्योंकि अगर आप यस कर देंगे तो यस करने के बाद आपसे इंटर्नशिप का सर्टिफिकेट मांगा जाएगा। देखिए नीचे और एक ऑप्शन आ गया है अटैच करने के लिए। तो इंटर्नशिप का सर्टिफिकेट जनरली लोगों के पास इतनी आसानी से नहीं होता है जब वो कहीं ट्रेनिंग करने नहीं जाते, तो इसको आप नो कर दीजिए, इससे कोई मैटर आपको नहीं होगा, आपको डिग्री मिल जाएगी। उसके बाद आप आगे चलिए, आगे चलने के बाद देखिए परीक्षा फल है, यहाँ पे आपको पास सेलेक्ट करना है और अगर पी एच डी है तो उसके लिए आपको अवार्डेड यहाँ पे सेलेक्ट करना पड़ेगा ऊपर वाला, ठीक है। उसके बाद आपने परीक्षा कब दी है, आपका ईयर क्या था, तो यहाँ पर उसको सेलेक्ट कर देना है। ये आपकी मार्कशीट पे लिखा रहता है, देखिए कोने में लिखा है दो हज़ार चौदह, तो मैंने दो हज़ार चौदह यहाँ पे लिख दिया है। उसके बाद यहाँ से आपको अपनी श्रेणी सेलेक्ट करनी है, फर्स्ट सेकंड थर्ड जो भी आप हैं, अपना आप परसेंट निकाल के यहाँ से उसको भर दीजिएगा, क्योंकि आजकल की मार्कशीट में वो लिखा हुआ नहीं रहता है। तो इसको यहाँ से आप भर दीजिए, तो नॉर्मल सी बात है। यहाँ पर आप जब नीचे आएंगे तो एक बार अपने फॉर्म को आप चेक कर लीजिए ऊपर से नीचे तक, क्योंकि फॉर्म को चेक करना बहुत ज़रूरी है। अगर आपने फॉर्म चेक नहीं किया और आपने फॉर्म में कोई गलती कर दी, तो गलती करने के बाद आपने अगर पेमेंट कर दिया तो आपका फॉर्म यहाँ से नहीं सुधरेगा, आपको यूनिवर्सिटी के अंदर से ही फॉर्म को सुधरवाना पड़ेगा, उसमें फिर बहुत सारी समस्याएं होती हैं। तो अपने फॉर्म को एक बार अच्छी तरह से रीड कर लीजिए। और इस वाले ऑप्शन में हम चलेंगे, यहाँ पे आपको अपने मार्कशीट की स्कैन कॉपी अटैच करनी है और आपकी जो मार्कशीट की स्कैन कॉपी है वो ढाई सौ के बी से अधिक नहीं होनी चाहिए और कम से कम दस के बी, तो दस के बी से कम कौन फाइल बनाता है, तो फिलहाल ढाई सौ के बी से अधिक नहीं होनी चाहिए आपकी मार्कशीट। तो उसके बाद इस फाइल को हम यहाँ से अटैच करेंगे, इसकी हम प्रॉपर्टी देखते हैं। देखिए ये एक सौ छाछठ के बी की है, तो हमारे लिए ये सूटेबल है, हम इसको यहाँ से अटैच करेंगे। तो यहाँ पर हम चूज़ फाइल में चले जाते हैं। चूज़ फाइल में जाने के बाद हम अपनी लोकेशन देखते हैं कि हमारी मार्कशीट कहाँ पर है। आप लोगों को मेरा कंप्यूटर थोड़ा डिफरेंट दिख रहा होगा, तो इसमें परेशान होने की बात नहीं है। अगर आप लोग विंडोज़ यूज़ करते हैं तो विंडोज़ के हिसाब से उसमें सारी चीज़ें होंगी। एक्चुअल में ये विंडोज़ नहीं है, ये लाइनक्स का कंप्यूटर है, लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम है सॉरी। तो यहाँ से हम इसको सेलेक्ट करते हैं। देखिए ये यहाँ पर आ गई है। ओ सॉरी, शायद दोबारा क्लिक हो गया, हम फिर से सेलेक्ट कर लेते हैं। सेलेक्ट करने के बाद ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पर एक चेक बॉक्स है, चेक बॉक्स को क्लिक कर देंगे। ये डिक्लेरेशन का फॉर्म होता है। एक बार फिर से मैं कह रहा हूँ कि अपना फॉर्म ज़रूर चेक कर लीजिएगा सबमिट करने के पहले। सबमिट करने के बाद देखिए आपको कुछ इस तरह से आपके फॉर्म की पूरी डिटेल मिलेगी। यहाँ पर आपकी फ़ीस की डिटेल है और ऊपर आपको एप्लीकेशन नंबर मिलेगा। एप्लीकेशन नंबर को आपको विशेष तौर पे कहीं ना कहीं नोट कर लेना है या फिर कॉपी करके कहीं रख लेना है, क्योंकि अगर आपका फॉर्म भरते सबमिट होने के बाद कोई लाइट चली गई या फिर कुछ समस्या हो गई, देखिए मैंने इसको यहाँ पे सेव किया हुआ है, तो आप इसी नंबर से अपना दोबारा से फॉर्म ओपन करके पेमेंट कर सकते हैं या फिर अपनी रसीद निकाल सकते हैं।
ठीक है, तो एक बार आप इस विंडो पे अपना पूरा जो फॉर्म है ऊपर से नीचे तक सारी चीज़ें, सारी डिटेल्स चेक कर लीजिएगा, क्योंकि इस विंडो पे भी आपका फॉर्म अभी एडिट हो सकता है। ओके, तो इस विंडो पे भी आपका फॉर्म अभी एडिट किया जा सकता है। लेकिन अगर आपने पेमेंट कर दिया, अगर आपने पेमेंट कर दिया तो फिर आप फॉर्म अपना एडिट नहीं कर पाएंगे बिना यूनिवर्सिटी के। देखिए यहाँ पर पेमेंट का बटन है, यहाँ पर एक प्रिंट का भी बटन है, आप चाहें तो इसको प्रिंट करके अपने पास सेव कर सकते हैं अगर आप करना चाहें तो भविष्य के लिए। देखिए इसके ऊपर मैं क्लिक कर रहा हूँ तो ये इस तरह से ओपन हो जाएगा और आप इसको ईज़िली प्रिंट करके या फिर इसकी पी डी एफ कॉपी आप अपने कंप्यूटर में सेव कर सकते हैं। इस तरह से कुछ दिखाई देता है ये।
It sound right, boy.
फ़िलहाल मैं इसको अभी सेव नहीं कर रहा हूँ। हम चलते हैं पेमेंट की तरफ। हम पेमेंट वाले ऑप्शन में जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने पेमेंट का पोर्टल खुल जाएगा जो कि एमपी ऑनलाइन का है। देखिए इतने सारे यहाँ पे ऑप्शन है। पेमेंट करना सभी कोई जानते हैं, आजकल डिजिटल इंडिया का ज़माना है, सबके पास यू पी आई के एप्लीकेशन है, जनरली लोग यू पी आई से ही पेमेंट करते हैं। लेकिन यहाँ पे आपको नेट बैंकिंग का, डेबिट कार्ड का, I am P S का और वॉलेट्स का भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन है, किसी किसी ऑप्शन में आपसे पैसे भी लग सकते हैं, पोर्टल के चार्ज भी लग सकते हैं, तो थोड़ा संभल के पेमेंट करिएगा। फिलहाल मैं यहाँ पे आपको यू पी आई में पेटीएम के द्वारा पेमेंट का पोर्टल आगे प्रोसेस दिखाता हूँ कि किस तरह से ये ओपन होता है। तो मैंने पेटीएम में Click कर दिया है।
It sound right, boy.
पेटीएम में क्लिक करने के बाद देखिए इस वाली इस तरह की एक विंडो ओपन होगी। इस तरह की विंडो ओपन होने के बाद आपको रेफरेंस नंबर जरूर कॉपी कर लेना है, क्योंकि अगर आपका जो Payment है वो फेल होता है तो आप बैंक को यही नंबर बताकर इस पेमेंट के बारे में जानकारी ले सकते हैं।
Check the mic and make sure it sound right, boy.
अब हम सबमिट करते हैं और इस पर लिखा है do not refresh, क्योंकि ये पेमेंट वाला पेज है। देखिए यहाँ पर आपका पैसा आ गया कि आपको कितना पेमेंट करना है। यहाँ पर कुछ ऑप्शन आपको मिल रहे हैं, आप चाहें तो अपने पेटीएम के वॉलेट से कर सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पे यू पी आई चूज करेंगे और यहाँ पे आपको अपनी U P I I D enter कर देनी है। यू पी आई I D आप सभी को पता होगी, जिसमें आपका मोबाइल नंबर रहता है ऑब्वियसली जनरल सभी अधिकतर चीज़ों में, और उसके बाद एट the rate जो भी एप्लीकेशन आप यूज करते हैं। <clears throat> तो चलिए हम यहाँ पे इसको बैक कर दिए हैं और हम एप्लीकेशन नंबर से दोबारा से फॉर्म आपको दिखाते हैं। हमने पेमेंट नहीं की क्योंकि एक डेमो फॉर्म है, तो हम क्यों पैसे अपने बर्बाद करें। ओके, तो हम इस एप्लीकेशन फॉर्म से इसी फॉर्म को दोबारा खोलेंगे जो मैंने एप्लीकेशन नंबर <clears throat> अभी आपको बताया था कुछ देर पहले।
It sound right, boy.
तो चलिए हम दूसरे टैब में फिर से पोर्टल को ओपन करते हैं। हमने पोर्टल को ओपन कर लिया है और यहाँ से हम एप्लीकेशन फॉर्म को ओपन नंबर को कॉपी कर लेते हैं। हम पोर्टल पे जाते हैं, हम फिर से उसी डिग्री वाले ऑप्शन में जाएंगे और डिग्री वाले ऑप्शन में जाने के बाद इस बार हम तीसरे नंबर का नहीं चौथे नंबर का ऑप्शन चूज करेंगे। देखिए जिस पे लिखा है व्यू स्टेटस we और रिसिप्ट के लिए, व्यू रिसिप्ट और व्यू स्टेटस, हम इसको क्लिक करेंगे।
और इसको क्लिक करने के बाद देखिए आपके सामने क्या आता है। यहाँ पर देखिए लिखा है आवेदन क्रमांक, जो हमने उस फॉर्म से कॉपी किया था हम यहाँ पे इसको पेस्ट करेंगे। उसमें लिखा है नीचे जन्म तिथि, तो हमने जो भी डेट ऑफ बर्थ अपने फॉर्म में डाली है या फिर अपना फॉर्म भरा है तो डेट ऑफ बर्थ तो हमें याद ही होगी। तो यहाँ पर हम अपनी डेट ऑफ बर्थ इंटर कर देते हैं या फिर जो भी फॉर्म में डेट ऑफ बर्थ है उसको इंटर कर देते हैं। और यहाँ से हम कोई भी एक ऑप्शन चूज कर लेंगे। अगर आपने पेमेंट कर दी है तो आपको एप्लीकेशन की रिसिप्ट दिखाई देगी, अगर आपने पेमेंट नहीं की है तो आपको पेमेंट करने के लिए ऑप्शन दिखाई देगा। तो चलिए हम यहाँ कैप्चा फिल कर लेते हैं। ये तो बड़ा परेशान करता है, seven B five D F है। ओके, हम सर्च करेंगे और ये देखिए सर्च करने के बाद वही फॉर्म आपके सामने कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगा। और आप इस फॉर्म के नीचे जाएंगे तो नीचे जाने के बाद यहाँ से आप दोबारा पेमेंट कर सकते हैं। <clears throat> तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि इस वाले जो फॉर्म भरने का प्रोसीजर मैंने आपको बताया है इसमें आपको कोई भी डाउट नहीं होगा। अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो आप मुझे नीचे कमेंट करिए, मैं उसका जवाब ज़रूर दूंगा। और कुछ दिन बाद हम अपना व्हाट्सअप नंबर रिलीज़ करने वाले हैं जिस पे कि मैं एक से दो घंटे के लिए ऑनलाइन रहूँगा और उस पर अगर आपके कोई डाउट्स हैं किसी भी ऑनलाइन फॉर्म से रिलेटेड तो आप हमसे पूछ सकते हैं। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।
It sound right, boy.
channel को Subscribe कर दीजिए। इस तरह की इन्फॉर्मेटिव और फुल डिटेल्ड वीडियो आपको इस चैनल पर ज़रूर मिलेगी और किसी भी तरह के डाउट के लिए आप हमें कमेंट कर सकते हैं।